दोस्तों, द न्यूज़ बीक के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं। दुश्मन कितना ही जोर लगा ले, जय जोहार बोलेगा। ये वो नारा है जो आजकल राजस्थान की फिजाओं में आपको सुनने को मिलेगा। और आंबागढ़ किले में आदिवासी समुदाय ने फिर से अपनी विरासत को फतेह करते हुए इस नारे के जरिए अपना झंडा लहराया है, जय जोहार का झंडा। आपको याद होगा इन दिनों अंबागढ़ किला जो है राजस्थान में, उसको लेकर विवाद हो रहा है और सीधे तौर पर आदिवासी बनाम संघी, यानी जो संघी RSS है उसके खिलाफ की लड़ाई हो रही है। और उस किले पर भगवा ध्वज लहराया गया। उसके बाद आदिवासी समुदाय ने क्लेम किया कि ये हमारा किला है, आप यहाँ झंडा अपना नहीं लगा सकते। और उसके बाद हजारों लोगों का हुजूम वहाँ पर पहुँचता है, विजय होती है और RSS को मुंह की खानी पड़ती है, यानी आदिवासी बनाम RSS की लड़ाई में RSS की करारी हार होती है। तो ये क्या मसला है, क्या इसके मायने हैं, क्या सियासी मतलब है इसका, इसको जानने के लिए मेरे साथ हैं डॉक्टर जितेंद्र मीणा, जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में इतिहास पढ़ाते हैं और मीणा समुदाय से आते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है जितेंद्र जी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा, अंबागढ़ किला का जो विवाद है उस पर आप लोगों की इतनी प्रतिक्रिया, इतना जोश, क्या मतलब है इस बात का?
देखिए सुमित जी, ये जो किला है अंबागढ़ का, ये जयपुर में गलता जी की जो पहाड़ियाँ हैं उसमें स्थित है। ये किला मध्यकालीन किला है जिसे मीणा सरदारों ने बनवाया था और उसके बाद से ही यहाँ पर जो है मीणा जो समाज है उसकी कुल देवियाँ यहाँ पर हैं और उसके साथ साथ बाकी जो उनके इष्ट देव हैं उनकी लगातार पूजा होती रही है। आज़ादी के बाद से ये किला भारत सरकार के जो पुरातत्व विभाग है उसके और राजस्थान सरकार के वन विभाग के जो है नियंत्रण और निरीक्षण में है। आ, पिछले दिनों इसमें घटनाक्रम जो हुआ उसमें ये हुआ कि आ, इसकी जो मूर्तियां थी उनको जून के महीने में तोड़ दिया गया और न केवल जून के महीने में मूर्तियों को तोड़ा गया बल्कि इनका जो नाम था वो भी बदल दिया गया। अम्बा माता का ये मंदिर था और उसको जो है अम्बा भवानी जो है RSS के जो लोग थे उन्होंने आकर के कर दिया गया। और उसके बाद यहाँ पर शिवलिंग और उस तरीके की जो है हिंदू देवी देवताओं की जो है मूर्तियाँ यहाँ पर लगाई गई।
ये RSS के लोगों ने किया?
जी, RSS के लोगों ने ये किया। आ, उसके बाद जो इस घटनाक्रम में जो चीज़ हुई वो ये हुआ कि 14 से 15 जुलाई की रात में अचानक हम लोगों ने देखा कि उस किले के ऊपर भगवा ध्वज जो है लहरा दिया गया। जब ऐसे में जब ये पूरा किला राजस्थान सरकार के नियंत्रण में है, पुरातत्व विभाग के नियंत्रण में, ऐसे में आ, इस किले पर भगवा ध्वज लहराना अपने आप में एक समझ से परे बात थी। आ, उसका समाज की तरफ से विरोध हुआ। समाज के जो बुजुर्ग थे उन्होंने जाकर के वहाँ बातचीत की और कहा कि भाई इस तरीके का इस विरासत पे, ये जो आदिवासी विरासत है उस पे भगवा नहीं लहराया जा सकता है, आप इसको हटा लीजिए, सम्मानपूर्वक हटा लीजिए।
तो उनका क्या मकसद था? RSS ने ऐसा क्यों किया जब जो किला आदिवासियों की अमानत है, जबकि हम पुरातत्व विभाग का जो पोस्टर देखते हैं उसमें भी लिखा है कि ये मीणाओं का किला है, तो RSS ने अचानक से क्यों सोची ऐसा?
देखिए, ये आ, एक पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले भी इस तरीके की जो विरासतें रही हैं, चाहे वो आदिवासियों की विरासत रही हो, चाहे दलितों की रही हो, चाहे ओबीसी तबके की विरासत रही हो, उनके ईष्ट देवी देवता रहे हों, उनका हिंदुआइजेशन, उनका जो भगवाकरण है, उसका सिलसिला RSS ने बहुत पुराने समय से किया, जो सिलसिला शुरू किया हुआ है। राजस्थान में एक और जगह है जिसे बेणेश्वर धाम के नाम से हम लोग जानते हैं, जो कि राजस्थान के भील जो जो कबीला है उसका बहुत पवित्र स्थल है, उसके ऊपर भी इस तरीके से जो है कब्जा किया गया। आ, उसमें हम लोगों ने देखा कि जो सरकार थी वो भी उसमें शामिल थी। वहाँ जो मंदिर बनाया गया, उसके बाद जिस तरीके का उसका ट्रस्ट बनाया गया, उसमें जिन लोगों को शामिल किया गया वो तमाम गैर आदिवासी लोग हैं, उसमें ब्राह्मणों को पुजारी बना करके बैठा दिया गया। इस तरीके के पूरे के पूरे जो उनका पवित्र जगह था उसका हिंदुआइजेशन किया गया। उसी सीरीज में ये जगह आई।
मतलब आदिवासियों को हिंदू बनाने का काम चल रहा था,
जी, ये हिंदू बनाने का सिलसिला है आज़ादी के समय से ही चलता आ रहा है और राजस्थान में खास करके ये सिलसिला जो शुरू हुआ ये आर्य समाजियों ने किया। आर्य समाजियों ने जो है रामलीला, रासलीला के नाम से जगह-जगह गांव में टोलियां भेज करके आदिवासियों को हिंदू हिंदुआइजेशन करना शुरू किया, उनको जो है बनवासी कहना शुरू किया, वो सब उसी प्रक्रिया का हिस्सा था। और उसी कड़ी में 14-15 जुलाई को वहां जाकर के झंडा लगाया गया और उसी का ये विरोध हुआ कि भाई अगर आपको झंडा लगाने का इतना ही शौक है तो आप तिरंगा लगा सकते हैं, जिसका कि इस देश का तमाम तबका सम्मान करता है।
लेकिन वो तो तिरंगे को मानते नहीं है।
जी, यही तो एक दुर्भाग्यपूर्ण बात था, इसीलिए तो उसका विरोध हुआ कि जब आप तिरंगा नहीं लगा सकते हैं तो आपको यहाँ पर भगवा लगाने का भी हक नहीं है, क्योंकि ये किला आदिवासियों का किला है। या तो आप तिरंगा लगाएंगे, अगर तिरंगा नहीं लगा सकते हैं तो इस पर आदिवासियों का जो झंडा है वो लगे आ जाएगा। और उसी का ये विरोध हुआ। उसके बाद हम लोगों ने देखा जब समझाइश हुई, बातचीत हुई और उसके बाद कहा गया कि भाई अगले दो दिनों में आप इसको हटा लीजिए, उसको नहीं हटाया गया। तब हम लोगों ने देखा कि प्रशासन को भी आ, कहा गया कि भाई अगर इन लोगों ने, जिन लोगों ने यहाँ चोरी छुपे झंडा लगाया वो नहीं हटा रहे हैं तो आप इस झंडे को हटा दीजिए, अगर नहीं हटाते हैं तो फिर समाज को आगे आना पड़ेगा। और जब प्रशासन ने भी उस पर कोई एक्शन नहीं लिया तब 21 से 22 जुलाई को जो है आदिवासी समाज के लोगों ने जाकर के वो झंडा जो था उसको हटा दिया वहां से। वो झंडा वो शांतिपूर्ण तरीके से हटा दिया गया। कायदे से तो इस मसले को यहीं रिजॉल्व हो जाना चाहिए था, लेकिन RSS ने और उनके जो पिट्ठू चैनल थे, सुदर्शन जैसे न्यूज चैनल थे, जो इस तरीके की नफरती राजनीति कर रहे हैं, उन्होंने इसको हिंदू जो है वर्सेस गैर हिंदू बनाने की कोशिश की। और वहाँ जी
उन्होंने गाली भी दी मीणाओं को कि मैं मीणा बोलूं तो तुम कमीना समझना। सुरेश चव्हाण ने बोला था कि मैं एक अगस्त को वहां जाऊंगा और मीणाओं को सबक सिखाऊंगा, तो उस पे क्या हुआ? समाज के सामने गया वो एक अगस्त को पहुंचा?
जी नहीं, आज वो बिल्कुल वहां नहीं पहुंचा। और दूसरी चीज, ये दरअसल गाली आप कमीने का मतलब क्या है? जो कि कमीने का मतलब जो नाजायज औलाद है, तो वो क्या है, Sudarshan News channel वाले ये साबित करना चाह रहे हैं कि मीणा नाजायज औलाद है। वो तबका जो इस मुल्क की बुनियाद में है, जो आर्यों के आगमन से यहाँ पर है, जो अपना हिस्ट्री, जो अपना विरासत है, वो सिंधु घाटी सभ्यता से जो तबका साबित करता है, जो जोड़ता है, जो कि फैक्ट भी है, आप उसको कमीना कह रहे हैं। आपको किसने हक दिया कि पूरे समाज को आप गाली दें? आपके पास कोई हक नहीं है। अगर आपको भगवा से इतना प्रेम है, आप अपने घर में लगाइए, अपनी दुकान और अपने मकान में लगाइए। आप आदिवासी विरासत पे आकर के भगवा नहीं लगा सकते। और उसी का विरोध था। हम लोगों ने जो चीज देखी वो सिर्फ एक दिन का मसला नहीं था, वो लगभग उन्होंने आठ से दस दिन ये पूरा कैंपेन चलाया। ये नफरती कैंपेन था जो कि आदिवासी तबके के खिलाफ था। वो दरअसल उस तबके को जो अपनी आइडेंटिटी को लेकर के धीरे-धीरे असर्ट कर रहा है, जो कह रहा है कि हम हिंदू नहीं हैं, उस, उस तबके को आइसोलेट करने की कोशिश हुई। और उसी कड़ी में हम लोगों ने और भी कई चीज़ देखी, जैसे कि RSS के कुछ नेताओं ने कहा कि ये जो है ईसाई लोग हैं, इवन Sudarshan News channel वालों ने कहा कि ये ईसाई हैं, मुसलमान हैं, जो कन्वर्ट, जी बिल्कुल
फंडिंग हो रही है इन लोगों को कि ये हिंदुओं के खिलाफ काम कर रहे हैं, इस तरह के एजेंडा फैलाए, नफरत भी फैलाए कि दंगे हो जाए, लड़ाई हो जाए, ऐसा माहौल बनाया।
बिल्कुल, ये नफरती एजेंडा हम लोग देखते हैं कि पूरे देश में चल रहा है और ये राजस्थान में भी करने की कोशिश हुई, लेकिन वो एजेंडा सफल नहीं हुआ। उन्होंने इंटरनेशनल फंडिंग की बात की, यूएपीए लगाने की भी बात की, एनआईए द्वारा जांच की भी बात की। आप किसके ऊपर एनआईए लगा रहे हैं? आदिवासियों के ऊपर, जो इस मुल्क की बुनियाद में है, आप उनके ऊपर यूएपीए लगाएंगे, उनके ऊपर एनआईए लगाएंगे। ये सच में सोचने लायक बात है। और ये दरअसल जो ओवरऑल पूरे देश में देखने को एक कैंपेन चल रहा है, जिसमें कि जो भी कोई RSS और बीजेपी के खिलाफ बोल रहा है उसको आप जो है ईसाई घोषित कर दीजिए, आप उसको मुसलमान घोषित कर दीजिए, उसको देशद्रोही घोषित कर दीजिए और उसको जेलों में डाल दीजिए। ये वही साजिश थी जो कि आज पूरी तरीके से नाकाम साबित हुई। जी
तो इसमें हमने देखा कि एक तरफ RSS था, नफरती मीडिया जो उनकी संगी मीडिया वो थी, दूसरी तरफ आदिवासी समाज जो मीणा समाज है, बड़ा जोश दिख रहा है आजकल। वीडियो आए, तस्वीरें आई कि नाच रहे हैं, नारे लगा रहे हैं, हथियार लहरा रहे हैं कि भाई आओ तुम हम लोगों का सामना करो। तो ये समाज शास्त्र को कैसे देखते हैं कि अपनी विरासत के लिए जो जागरूकता मीणा समाज में आई है, उससे RSS डर गए, हरा दिया RSS को?
बिल्कुल, ये RSS की हार है।
आज जब 1 अगस्त को हम लोगों ने सुबह सुबह जो तस्वीरें आई उसमें क्लियर लिखा हुआ, जो झंडा लगा हुआ था वो सफ़ेद कलर का झंडा है, जो आदिवासियों की जो संस्कृति, खास करके मीणा संस्कृति में जो सफ़ेद कलर का जो महत्व है वो सबसे इम्पोर्टेंट कलर्स में माना जाता है, और उसमें लिखा हुआ है जय जोहार जय आदिवासी। तो ये मीणा समाज की जीत है, ये RSS की करारी हार है। और पहली दफ़ा हम लोगों ने इस देश में ऐसा देखा जहां भगवे के खिलाफ इस तरीके से सीधी लड़ाई जो है ज़मीन पर देखी गई, और वो ज़मीन की जो लड़ाई है उसमें आदिवासी जीते। उन्होंने केवल ज़मीन पे लड़ाई नहीं ली, उन्होंने वैचारिक स्तर पर भी उसको लड़ाई को लड़ा, कानूनी स्तर पर भी उन्होंने लड़ा कि जहां जिस तरीके से सुदर्शन ने नफरत फैलाई उसके खिलाफ एफआईआर भी की गई और तमाम जगह पर और भी बाकी एक्शंस लिए। और वैचारिक स्तर पर उन्होंने बताया कि हम किस तरीके से मानते हैं कि हम आदिवासी जो है हिंदू नहीं हैं, क्योंकि आपका जो पूरा का पूरा वर्ण का सिस्टम है, जिस तरीके से आप बताते हैं कि ब्रह्मा जी के यहाँ से ये व्यक्ति पैदा हुआ, ये समाज पैदा हुआ, आदिवासी तो उसमें पैदा नहीं हुआ, आदिवासी उस सिस्टम का हिस्सा नहीं है, आदिवासी अपनी माँ के गर्भ से पैदा हुआ, उसके पेट से पैदा हुआ है, हम आपके ब्रह्मा जी से पैदाइश नहीं है। तो ये हमारी जीत है, हमने साबित किया है कि आदिवासी हिंदू नहीं है, ये RSS की करारी हार है। दूसरी चीज, हम वनवासी भी नहीं है।
तो आदिवासियों को जंगली हैं, ये अनपढ़ हैं, इनको कुछ समझ नहीं है, जो एक एजेंडा गढ़ा जाता है तो उसका भी जवाब दिया।
बिल्कुल करारा जवाब। उन्होंने बताया कि वो जो कह रहे हैं कि अनपढ़ है, आज मैं दिल्ली विश्वविद्यालय में इतिहास में पढ़ाता हूँ, एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर पिछले सात आठ सालों से लगा हुआ हूँ, तो मैं तमाम फैक्ट और जो सोर्सेज हैं उनके साथ ये कह रहा हूँ अपनी बात। तो जो जो लोग कह रहे हैं कि ये जो लोग हैं इनके वैचारिकी मजबूत नहीं है, उनके लिए करारा जवाब है। और लगातार पिछले आप पंद्रह दिनों में देखिए, सिर्फ पंद्रह दिनों का एग्जांपल दे रही, जो वैचारिक स्तर पर जो लेख लगातार लिखे गए हैं, आप सोशल मीडिया पे देख लीजिए, अखबारों में देख लीजिए, तमाम जगहों पर जब देखेंगे तो पाएंगे कि आदिवासी जो है वैचारिक के स्तर पर भी बहुत मजबूती से खड़ा हुआ है अपनी विरासत के साथ।
अपनी विरासत के साथ में। मेरा एक सवाल और है कि जो आजकल हम देखते हैं देश में कि RSS इतना मजबूत है, योगी है, मोदी है, हिंदुत्व आइडियोलॉजी पे, राम मंदिर पे, वो पूरी देश की सियासत बटी हुई है मुसलमानों के खिलाफ नफरत में। तो ये जो पूरा एजेंडा है, इसका जो एक इलाज के तौर पे जिसको हम बोले कि एक वैक्सीन आ गई इस वायरस की, वो मूल निवासी बहुजन समाज, आदिवासी समाज ही इस वैक्सीन की तरह काम कर सकते हैं, इस वायरस का जो इलाज बन सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए, सामाजिक न्याय की जो राजनीति है वही इस नफरती जो भगवाकरण की जो राजनीति है उसकी वैक्सीन है।
और वो इतनी कारगर वैक्सीन है, हमने आंबागढ़ में देखा है।
एक डोज से ही काम चल जाए।
एक डोज से काम चल जाएगा, दूसरे की जरूरत नहीं है। उनके खुद के राजनेता भगवा लगाने की हिम्मत नहीं कर सके, जो सांसद हैं, कई दफा विधायक रहे, कई दफा मंत्री, जी बिल्कुल, उनकी भी हिम्मत नहीं हुई कि वो उस जगह भगवा लगा सके।
किरोड़ी लाल मीणा की बात कर रहे हैं।
ये समाज की ताकत थी, ये आदिवासियत की ताकत थी। और उसके साथ साथ उनके साथ जो सॉलिडारिटी में जो तबका खड़ा हुआ था, जो दलित तबका है, जो जय भीम के नारे के साथ अपने भगवा, जो अपने जो नीले झंडे के साथ जिस तरीके से भगवा का मुकाबला वहां आदिवासियों के साथ कर रहा था, ये उनकी ताकत थी, एकजुट ताकत थी। जिस तरीके से किसान जातियां, पशुपालक जातियों के लोग वहां खड़े हुए थे, उन्होंने साबित किया कि भगवा की कारगर वैक्सीन जो है ये दलित पिछड़ा आदिवासी की एकता है, उनका अपना झंडा है और उनका अपना तिरंगा है। वो इस नफरती एजेंडे को नहीं चलने देंगे, इस भगवा एजेंडे को नहीं चलने देंगे, इस भगवा झंडे को भी नहीं चलने देंगे। और उनके पास उसका पूरा डोज है और उन्होंने ये वैक्सीन लगाई है। और ये पहली दफा नहीं, हम लोगों ने पहले भी, आप देखिए एस टी एस सी एक्ट में ये डोज दिया था, तब सरकार को झुकना पड़ा था, यही योगी और मोदी थे। हम लोगों ने रोस्टर के दरमियान दिया, तब इस सरकार को झुकना पड़ा। नीट के दरमियान हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से ये सरकार <clears throat> घुटनों के बल जो है खड़ी हो गई और उस पूरा का पूरा जो उनका एजेंडा था वो फेल हो गया।
तो ये जो वैक्सीन है आदिवासी समाज की, पिछड़ा समाज की, दलित समाज की, बहुजन समाज जिसे हम लार्जर पर्सपेक्टिव में कहते हैं, वो ही इस ला इलाज हो चुकी बीमारी को इस वैक्सीन की तरह से इसको ठीक कर सकती है, इस वायरस का इलाज कर सकती है। और वो हमने अंबागढ़ किला के बारे में देख लिया कि किस तरह से आदिवासी समाज ने RSS को घुटनों पर ला दिया। किसी की हिम्मत नहीं जो वीडियो बनाकर कह रहे थे कि हम वहां जाकर भगवा लहराएंगे, कोई वहां पर जाकर आदिवासियों का मुकाबला कर सके। तो इस मनुवादी सोच को, इस हिंदू राष्ट्र की सोच को, इस घटिया सोच को अगर कोई जवाब दे सकता है तो वो है बहुजन समाज की जो वैचारिकी है, अम्बेडकरवादी जयपाल मुंडा की जो वैचारिकी है, उसके जरिए बिरसा मुंडा की जो वैचारिकी है उसके जरिए हम इसका जवाब दे सकते हैं।
इसमें एक चीज और बहुत खूबसूरत है जिसको समझना चाहिए कि ये सिर्फ RSS और बीजेपी का इलाज नहीं था, इसने कांग्रेस के सॉफ्ट हिंदुत्व की भी पोल खोल दी। कांग्रेस ने इस मुद्दे को जिस तरीके से भुनाने की कोशिश की, बहुत साइलेंटली उनको लगा कि आदिवासी तबके को वो अपनी तरफ खींच सकते, उन्होंने उनका भी धुआं निकाल दिया। उन्होंने कहा कि आप जो ये काम कर रहे हैं, सुदर्शन टीवी चैनल के खिलाफ आपने अपनी तरफ से एक एफआईआर नहीं की, वहीं आपकी छत्तीसगढ़ सरकार, कांग्रेस की सरकार जो है सुदर्शन को फंडिंग कर रही है, उसका भी धुआं निकाला कि ये जो गुडी गुडी का जो खेल है, इस खेल को भी हम समझ रहे हैं, आप भी चेत जाइए। और अब जो आदिवासी समाज है वो अपना विकल्प तलाश रहा है, वो कांग्रेस और भाजपा से मुक्त एक तीसरे विकल्प की तलाश में है और उसे विश्वास है कि दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक जो तबका है वो आदिवासियों के साथ आकर के इन दोनों का जो है कारगर इलाज करेगा और एक बेहतरीन वैक्सीन निकाल करके सामने लाएगा।
मतलब राजस्थान की सियासत में बहुत बड़े बदलाव के संकेत हैं।
जी बिल्कुल, ये एक शुरुआत है। यहाँ पहली दफा आपको देखने को मिला कि आदिवासियों ने अपने हक को जब क्लेम किया तो जिस तरीके की सॉलिडारिटी बाकी तबके से मिली, ये बड़े बदलाव के संकेत हैं। इसमें गुज्जर समाज आपका कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ा हुआ था, जाट समाज इसके में कंधे से कंधे मिलाकर के खड़ा हुआ, दलित समाज पूरा का पूरा समाज जो है आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ा हुआ है। और ये बदलाव की शुरुआत है। अगर वो नहीं चेते तो उन्हें पता है कि किस तरीके का नुकसान, सियासी जो नुकसान है उनको उठाना पड़ेगा। और आदिवासी तबका और बाकी तबके जो अपना हक अभी तक उनको नहीं दिया गया, वो अपना हक अब लेने के लिए खड़े हो गए। अगर नहीं दोगे तो वो छीन करके लेगा। जी।
तो ये छीन के लेना है अपना अधिकार। और मोदी सरकार भले ही कोरोना की वैक्सीन ना पहुंचा पा रही हो, टीके ना लगवा पा रही हो, लेकिन ये बहुजन समाज संघी बीमारी को, संघ की जो RSS नाम की जो बीमारी है, उसको ज़रूर वैक्सीन लगा देगा। और इसका ताज़ा उदाहरण अंबागढ़ किला है। आप भी वैक्सीन लगाइए, इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और RSS के जो लोग हैं उनको दिखाइए कि कैसे बहुजन समाज आपको जो है ईंट का जवाब पत्थर से देना जानता है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम सुमित चौहान है और इस वीडियो को बनाने में मेरी मदद कर रही है मेरी सहयोगी अजरा परवीन। अगले वीडियो में मिलते हैं साथियों।